Hello everyone, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Glance Academy पर। दोस्तों आज हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं इंटरनेशनल रिलेशन को, जो कि vision IAS monthly magazine है मई 2023 की। कौन सी है? मई 2023 की। और इसमें हम लोगों ने इंटरनेशनल रिलेशन को शुरू किया है, क्योंकि इंडियन पॉलिटी जो गवर्नेंस सेगमेंट था वो कंप्लीट हो चुका है, सेकंड सेगमेंट। और आज हम लोग पढ़ेंगे, देखिए इससे पहले की क्लास में हम लोगों ने पोखरण को कंप्लीट किया, संयुक्त राष्ट्र को, डब्ल्यूटीओ को और ग्रुप सेवन को। तो आज हमारा टारगेट रहेगा ये तीन टॉपिक इंपॉर्टेंट समझने हैं। ADB India country partnership strategy जो 2023 से 27 तक भारत के लिए काम करेगी, फिर वेस्ट एशिया की क्या हलचल है वेस्ट एशिया पश्चिम एशिया में और भारत के लिए क्यों इंपॉर्टेंस है इसकी, और भारत और प्रशांत द्वीपीय क्षेत्र जो आइलैंड वाले जो देश होते हैं, पैसिफिक आइलैंड देश, उनसे संबंध क्या है और क्यों भारत के लिए वो उपयोगी हैं, जो भारत उसमें इतना इंटरेस्ट ले रहा है। फिर उसका न्यूज़ इन शॉर्ट्स यानी कि संक्षिप्त सुर्खियाँ होंगी जो हम लोग देखते हैं, अगर समय रहेगा तो कंप्लीट करेंगे, अदरवाइज नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो मान के चलिए कि आज तो हम लोग ये तीन टॉपिक पढ़ेंगे। तो अगर आप लोगों ने ये सारे टॉपिक्स अभी तक नहीं देखे हैं जो ऊपर की क्लासेस हो चुकी हैं, तो प्लीज़ आप लोग जाइए प्लेलिस्ट में vision IAS मई 2023 current affairs के नाम से है, आप उसे सर्च करिए और वहाँ पे सारी क्लासेस को पढ़ लीजिए। क्योंकि अगर आप सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट हैं तो ये मान के चलिए आप अगर यूपीएससी 2024 या स्टेट पीसीएस जिसमें UP PCS, MP PCS, Rajasthan PCS, Bihar PCS अगर आप दे रहे हैं तो आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है ये करंट अफेयर्स की न्यूज़, क्योंकि पिछले एक साल का करंट अफेयर्स पूछा जाता है जो हम बहुत ही डिटेल से प्रीलिम्स और मेंस को ध्यान में रख के पूरी तरीके से एनालिसिस कर रहे हैं कि कौन सा प्रश्न प्रीलिम्स में बन सकता है, कौन सा मेंस में, और कैसे आपके और थॉट को डेवलप किया जाए, इस पे भी मेरा लगातार फोकस है। तो चलिए मैं शरद यादव स्वागत करता हूँ आज की सीरीज में। तो शुरू करते हैं आज की क्लास को। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा ADB India country partnership strategy 2023 से 27 तक। तो क्यों है ये चर्चा में? भाई एडीबी का मतलब होता है एशियाई डेवलपमेंट बैंक। एक ये बैंक है जिसने 2023 से 27 की अवधि के लिए भारत के लिए एक नई कंट्री पार्टनरशिप स्ट्रेटजी शुरू की है, जिसको हम शॉर्ट में सीपीएस बोल रहे हैं। तो पहला प्रश्न आपसे यही बन सकता है प्रीलिम्स में यूपीएससी 2024 या पीसीएस में कि कंट्री पार्टनरशिप स्ट्रेटजी हाल ही में या पिछले वर्ष किसके द्वारा शुरू की गई है या इसका ड्यूरेशन कितना, तो 2023 से 27 तक है और इसको एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा शुरू किया गया है। ऑप्शन दे देगा आपको world bank, WTO, Asian development bank या ब्रिक्स बैंक, किसी प्रकार का ऑप्शन दे सकता है। तो ये आपका यहाँ से क्लियर हो जाना चाहिए। अब बात करते हैं कि होता क्या है। तो देखिए ये एक स्ट्रेटजी होती है जो 2023 से 27 तक के लिए एशियाई बैंक के द्वारा शुरू की गई है और इसकी जो स्ट्रेटजी 2030 तक की कार्यप्रणाली से समय सात प्राथमिकताओं को आगे बढ़ाएगी। वो प्राथमिकताएं क्या हैं तो पहले हम इसको समझते हैं, लेकिन उससे पहले हम ये समझते हैं कि होता क्या है।
जो सीपीएस होता है दोस्तों, सीपीएस का मतलब हो गया कंट्री पार्टनरशिप स्ट्रेटजी, मैं इसको शॉर्ट में यूज करूंगा। ये एडीबी का एक प्राथमिक प्लेटफॉर्म है जो विकास संबंधी परिणामों और कार्यक्रमों को डिजाइन करता है। तब आप समझ गए कि एडीबी का एक ही प्लेटफॉर्म है सीपीएस, जो भारत के लिए भी डेवलपमेंट से संबंधित, इंप्लीमेंटेशन से संबंधित कुछ फंक्शन डिजाइन करेगा। इससे पहले एडीबी ने भारत के लिए 2018 से 22 तक के लिए कंट्री पार्टनरशिप स्ट्रेटजी जारी की थी। अब 2022 कंप्लीट होने के बाद फिर से इसने 2023 से 27 के लिए, यानी कि चार साल के लिए फिर से इसने एक लॉन्च किया है। तो क्या-क्या इसमें फोकस होगा इसको हमें देखना है, जिसको नाम दिया गया स्ट्रेटजी 2030। इसके तहत एडीबी के कुछ उद्देश्य हैं। पहला कि एशिया और प्रशांत क्षेत्र को समृद्ध, समावेशी और लचीला संधारणी बनाने के लिए एक विजन का विस्तार करना। यानी जो स्ट्रैटेजी है एडीबी की, एशियन डेवलपमेंट बैंक की, वो चाहता है कि 2030 तक एशियाई और प्रशांत क्षेत्र जितने भी हैं, जितने भी कंट्रीज़ हैं एशिया में और प्रशांत क्षेत्र में, उसमें कहीं ना कहीं प्रॉस्पेरिटीज़ हो, इंक्लूजन हो, फ्लेक्सिबिलिटी हो और समृद्धता और सस्टेनेबिलिटी हो। तो ये सारी चीज़ें इसमें डेवलप करने के लिए एडीबी बैंक के द्वारा समय-समय पे कुछ प्रोग्राम्स लॉन्च किए जाते हैं, कुछ देशों के लिए लोन या फंडिंग दी जाती है। तो इसी तरीके से इसने इंडिया के लिए 2023 से 27 के लिए एक स्ट्रेटजी प्लान तैयार किया है। जैसे इसमें दूसरा पॉइंट रहेगा कि चरम गरीबी के उन्मूलन संबंधी अपने प्रयासों को भी जारी किया, और गरीबी के उन्मूलन से संबंधित एक एसडीजी भी होता है। ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौन सा एसडीजी नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन में से कौन सा है जो गरीबी के उन्मूलन या जीरो हंगर की बात करता है। आगे चलते हैं और समझते हैं इसमें। जैसे यहाँ पे अगला और इसी पैटर्न में एडीबी क्या करता है कि लागत साझाकरण व्यवस्था भी एक तैयार करता है, जिसमें क्या होता है, जो ऋण का पोर्टफोलियो होता है घरेलू लागत साझाकरण के पैटर्न पे 70-30 होता है, यानी कि 70% एडीबी के द्वारा दिया जाता है और 30% वो देश जिसके लिए स्ट्रेटजी पार्टनरशिप शुरू किया गया है। तो भारत भी 30% लोन देगा, मतलब ऋण देगा अपने घरेलू जो डोमेस्टिक पोर्टफोलियो उसके लिए, और 70% एडीबी देगा। तो ये एक स्ट्रेटजी तैयार की जाती है जिससे एशिया के देश, प्रशांत महासागर के देश ताकि डेवलप हो सकें और इनका एक वर्चस्व बढ़ सके। क्योंकि कल की ही क्लास में मैंने बताया था कि 21वीं सदी भारत की सदी होने वाली है, एशिया की सदी होने वाली है, यूरोप और प्रशांत महासागर के देशों की नहीं। तो इनके डेवलपमेंट की बात होती है। अब बात करते हैं जो एडीबी का स्ट्रेटजी विजन है, ये मेनली जो है कि तीन पिलर पे खड़ा है। पहला पिलर क्या है? संरचनात्मक बदलाव और रोजगार सृजन में तेजी लाना, मतलब स्ट्रक्चरल चेंजेस करिए और साथ ही साथ रोजगार को भी क्रिएट करिए। अब डिपेंड करता है ये रोजगार का मतलब गवर्नमेंट रोजगार नहीं होता है, हर प्रकार का रोजगार। रोजगार का मतलब ही होता है दोस्तों, बेरोजगारी में क्या डिफरेंस होता है। बेरोजगारी की जो परिभाषा है वो ये कहती है कि वर्तमान जो आपकी मजदूरी दर है, अगर उस पे उपलब्ध काम को आप नहीं करते हैं तो आप बेरोजगार नहीं कहलाएंगे, बल्कि आपकी इच्छा है बेरोजगार रहने की।
भाई तीन सौ रुपये मजदूरी पे हज़ारों काम जो है कि भारत में है, अगर आप नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपकी क्वालिफिकेशन बहुत ज़्यादा है या आपका ईगो बहुत है या आपका फैमिली बैकग्राउंड ऐसा है कि आप उस काम को नहीं कर सकते, तो सामान्यतः आपको बेरोजगार नहीं कहा जाएगा। लेकिन अगर आप रोजगार ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं और आपको तीन सौ रुपये की लागत वाला भी काम नहीं मिल रहा है तो आपको बेरोजगार कहा जाएगा। तो इसीलिए रोजगार सृजन का मतलब प्राइवेट, पब्लिक, गवर्नमेंट सभी सेक्टर की बात होती है। वहीं पर्यावरण अनुकूल समृद्धि को बढ़ावा देना, यानी पहले जो ग्रोथ होती थी लगातार प्रकृति का विनाश करके, ग्लोबल वार्मिंग को नज़रअंदाज करके इस तरीके से डेवलपमेंट किया जाता था, केवल इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात होती थी। लेकिन एडीबी कहता है कि हम अगर ग्रोथ करेंगे, डेवलपमेंट करेंगे, तो साथ में क्या करेंगे, एनवायरनमेंट को भी ध्यान रखेंगे, एनवायरनमेंट को भी नुकसान नहीं होना चाहिए, उसको भी सस्टेनेबल बनाना है हमें। तीसरा जो पिलर होता है सोशियो इकोनॉमिक इंक्लूजन। कहने का मतलब हो गया कि सामाजिक आर्थिक समावेशन को मजबूत करना। सामाजिक लेवल पर, आर्थिक लेवल पर जो जनसंख्या है, जो जनता है, उस देश के द्वारा अपनी जनसंख्या का सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण और समावेशन भी करना होगा। जैसे हम लगातार जो है कि बैंकिंग योजनाओं को देखते हैं जिससे सामाजिक और आर्थिक उनका सशक्तिकरण होता है, चाहे वो डीबीटी योजना देख लीजिए, उज्ज्वला योजना देख लीजिए, जनधन योजना देखिए, आयुष मंत्रालय के द्वारा जो योजना दी जा रही है, बीमा पॉलिसी देखिए, जितनी भी पेंशन योजनाएं हैं सारी की सारी क्या हैं, सामाजिक और आर्थिक इंक्लूजन करने के लिए हैं। तो ये तीन जो है कि बेसिक पिलर होते हैं और ये तीन पिलर आपको याद रहने चाहिए। अब इसमें हम एग्जाम्पल के रूप में देख सकते हैं, आप इसे मेंस में भी यूज कर सकते हैं। जैसे संरचनात्मक बदलाव कैसे हो सकता है, कौशल को डेवलप करिए, स्किल डेवलपमेंट करिए, ठीक है, साथ ही साथ एमएसएमई सेक्टर को मजबूत किया जा रहा है और निजी क्षेत्र को भी प्रोत्साहित किया जा रहा है ताकि सरकारी क्षमता में भी वृद्धि हो सके। तो ये हम रोजगार क्रिएट कर रहे हैं और स्ट्रक्चरल डेवलपमेंट और चेंजेस भी कर रहे हैं। वहीं एनवायरनमेंट की बात करेंगे तो स्वच्छ ऊर्जा को अपनाने पर फोकस किया जा रहा है। स्वच्छ ऊर्जा का मतलब जैसे हाइड्रोजन ईंधन हो गया, मतलब आपका जो, अम, नवीकरणीय ऊर्जा है उसका प्रयोग करने के फोकस किया जा रहा है, न कि गैर नवीकरणीय जैसे जीवाश्मिक ईंधन हो गया, पेट्रोल हो गया, क्रूड ऑयल हो गया, इनका प्रयोग कम से कम किया जाए, कोयले का प्रयोग कम से कम किया जाए ताकि पर्यावरण को सुरक्षित रखा जा सके। इसीलिए नवीकरणीय ऊर्जा पे फोकस किया जा रहा है, चाहे वो विंड एनर्जी हो गई, सोलर एनर्जी हो गई, और आपका जो है कि पवन चक्की हो गई, या आपका जो है कि वाटर, अ, एनर्जी हो गई, किसी भी प्रकार से आप एनर्जी को प्रोड्यूस करिए, लेकिन उससे स्वच्छता रहनी चाहिए, स्वच्छ ऊर्जा हो जो रिन्यूएबल हो, रिचार्जेबल हो। साथ ही साथ क्लाइमेट प्रूफिंग आदि मदद मिलती है जिससे, और क्लाइमेट प्रूफिंग क्या होती है, एक ऐसी प्रक्रिया जो जलवायु परिवर्तन के शमन और अनुकूलन उपायों को अवसंरचनात्मक परियोजनाओं के विकास में एकीकृत करती है। क्लाइमेट प्रूफिंग का मतलब हो गया कि आप ऐसी योजनाओं का पर, जो प्रयोग कर रहे हैं जिससे जलवायु परिवर्तन के शमन यानी जो जलवायु परिवर्तन के नकारात्मक प्रभाव हैं उनको कम से कम किया जा सके और उनको अपने अनुकूल बनाया जा सके, समाज, देश, दुनिया के अनुकूल बनाया जा सके। ऐसी योजनाएं हमें लॉन्च करनी चाहिए।
वहीं तीसरी बात सोशियो इकोनॉमिक समावेशन का मतलब कि मानव पूंजी निर्माण में जीवन चक्र आधारित दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। मानव जो मानव पूंजी निर्माण होता है, इसका शाब्दिक जो अर्थ है कि किस प्रकार से आप ह्यूमन कैपिटल जो है कि डेवलप कर रहे हैं, यानी उनका मानव स्किल कैसा कर रहे हैं, ह्यूमन स्किल्ड कैसे हो रहे हैं, स्किल्ड लेबर हो रहे हैं कि नहीं, कौशल क्षमता विकास हो रही है कि नहीं, ये सारी चीज़ें। वहीं बुनियादी शहरी सेवाओं तक बेहतर पहुंच सुनिश्चित। अब बुनियादी शहरी सेवा का मतलब अस्पताल की व्यवस्था होनी चाहिए, अच्छे स्कूल की व्यवस्था होनी चाहिए, सीवर सिस्टम होना चाहिए, शौचालय की व्यवस्था होनी चाहिए, जल की व्यवस्था होनी चाहिए, परिवहन की व्यवस्था होनी चाहिए, मार्केट की व्यवस्था होनी चाहिए, रहने के लिए आवास की व्यवस्था होनी चाहिए। यही तो आपका बुनियादी शहरी सेवाएं हैं। Mega mart, mall, showroom, movie theatre, ये सब तो बाद की चीज़ें हैं, ये सब लग्जरी गुड्स में आती हैं। पहले एक व्यक्ति को बेसिक तौर पे क्या चाहिए? सबसे पहले उसे एक रहने के लिए आवास चाहिए, पीने के लिए पानी चाहिए, भोजन के लिए मार्केट चाहिए, साथ ही साथ स्वास्थ्य के लिए चिकित्सालय चाहिए, अच्छी शिक्षा के लिए एक बेहतर स्कूल चाहिए, परिवहन चाहिए। ये सभी उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं जो पूरी होनी चाहिए। वहीं सिंचाई के आधुनिकीकरण और बेहतर इनपुट्स भी होने चाहिए, जिससे जैसे कि आपका स्प्रिंकल सिंचाई हो गई, पानी की बर्बादी को रोका जाए और सीधे जड़ों में जो है कि सीधे पत्तियों पर ही जो है कि उस पानी का प्रभाव होता है, टपकन विधि जिसे हम कह सकते हैं। तो कई सारी ऐसे इनोवेशंस हैं जो आपको करने पड़ेंगे। तो यही एडीबी की स्ट्रेटजी प्लान कहलाती है। अब बात करेंगे भारत के लिए क्या इंपॉर्टेंस होगी इसकी। ये आपका मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा और ऑप्शनल पेपर के लिए भी। तो भारत के लिए अगर हम देखें तो क्या-क्या संभावनाएं हो सकती हैं। जैसे अगर हम देखेंगे कि विगत वर्षों के दौरान अनेक क्षेत्रों में जो है कि एडीबी और भारत के मध्य भागीदारी देखने को मिली। वो कौन से क्षेत्र थे? जैसे भारत को कृषि, शिक्षा, ऊर्जा, स्वास्थ्य, वित्त आदि क्षेत्रों में हमें तकनीकी सहायता भी प्रदान की गई। कहने का मतलब हो गया कि एडीबी के माध्यम से जो 2018 से 22 तक का हमने ड्यूरेशन देखा ना, 2018 से 22 तक का, या इससे भी पहले लगातार एडीबी से बहुत सारे हमने लोन वगैरह लेते रहे हैं, फंड लेते रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ों में हमने सुधार किया, जैसे agriculture, education, energy, health, finance, इन सब में हमने सुधार किया। तो साथ ही साथ हम भारत में व्यापार और आपूर्ति श्रृंखला और सूक्ष्म वित्त में भी सहायता प्रदान की गई है। लेकिन इसी के साथ साथ कुछ चुनौतियाँ भी तो हैं। जैसे चुनौतियाँ क्या हैं, यहाँ पर आप देखेंगे अलग-अलग दृष्टिकोण में, स्पेशली जैसे निम्न आय वाले राज्यों को सहायता और उच्च आय वाले राज्यों को सहायता। ऐसे राज्यों में समावेशी विकास को तीव्र करने के लिए बुनियादी अवसंरचनाओं और सेवाओं के विकास पर ध्यान केंद्रित किया जाना चाहिए। ये एक चुनौती है जो नहीं हो पाती है, इसका प्रयोग सही से नहीं होता है। वहीं ऐसे राज्यों में नवाचार और उत्तम पद्धतियों को समाहित करने वाले परिवर्तनकारी परियोजनाओं को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। उच्च आय वाले राज्य हो गए। उच्च आय और निम्न आय का मतलब क्या हो गया, जैसे बिहार, यूपी, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, ये सब जो है कि लो इनकम वाले स्टेट हैं। लेकिन वहीं पंजाब, महाराष्ट्र और आपका हरियाणा, ये सब जो राज्य हैं ये आपके हाई इनकम वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे जीडीपी जो है कि इन राज्यों की ज़्यादा होती है।
तो यहाँ से क्या समझ में आया कि जो निम्न आय वाले होते हैं उनको बेसिक यानी बुनियादी स्तर पे जो है कि मजबूत किया जाए, और साथ ही साथ जो हाई इनकम वाले होते हैं उनको एडवांस लेवल पर नवाचार इनोवेशन के लेवल पर अपडेट किया जाए। लेकिन होता क्या है, एडीबी का जो पैसा आता है वो सही ढंग से यूज़ नहीं हो पाता है। वहीं निजी क्षेत्र को, मतलब जो निजी क्षेत्र है यानी प्राइवेट सेक्टर में भी इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। जैसे एडीबी नॉन सॉवरेन ऑपरेशन के जरिए सरकारी बुनियादी ढांचे के वित्त पोषण को बढ़ावा देने के लिए समर्थन प्रदान करता है। एडीबी प्राइवेट सेक्टर में इन्वेस्टमेंट को क्या करता है, नॉन सॉवरेन ऑपरेशन। अब नॉन सॉवरेन का मतलब क्या हो गया, सॉवरेन का मतलब होता है संप्रभुता और नॉन सॉवरेन का मतलब गैर संप्रभु, अर्थात एक ऐसी प्राइवेट सेक्टर की यूनिट्स जिसकी संप्रभुता अलग तरीके की होती है। तो आइए यहाँ पर समझते हैं, हम आपको समझाते हैं नॉन सॉवरेन का मतलब क्या होता है। ये प्रीलिम्स में ये टर्म्स पूछी जा सकती है, ये टर्म्स इंपॉर्टेंट है। सीधे पूछ देगा कि नॉन सॉवरेन ऑपरेशन से आप क्या समझते हैं, क्योंकि एडीबी से संबंधित एक टर्म्स है। तो क्या कहता है, एडीबी सरकारी गारंटी या सरकार की गारंटी के बगैर, ध्यान देना कि जहां पे सरकार की कोई भूमिका नहीं होती है, निजी, राज्य के स्वामित्व वाली या उपसंप्रभु संस्थाओं को ऋण, इक्विटी निवेश या अन्य वित्त पोषण उपलब्ध कराता है। जब एडीबी किसी ऐसे सेक्टर को ऋण देता है जिसमें सरकार की गारंटी या सरकारी गारंटी की उसे आवश्यकता नहीं होती है, इसी को नॉन सॉवरेन ऑपरेशंस कहा जाता है। और यही एडीबी कह रहा है कि प्राइवेट सेक्टर में क्या किया जाए, इसके माध्यम से सरकारी बुनियादी ढांचे में वित्त पोषण किया जाए। अब आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर देखेंगे कि अब एक आखिरी पॉइंट है इसका निष्कर्ष कि भारत के लिए कंट्री पार्टनरशिप स्ट्रेटजी भारत की राष्ट्रीय विकास प्राथमिकताओं के अनुरूप है, जिन्हें 2047 तक हासिल करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। अब राष्ट्रीय विकास प्राथमिकताएं क्या हैं भाई, नेशनल लेवल पे डेवलपमेंट क्या है, बहुत सारे जो है कि प्राथमिकताएं भारत सरकार की। सबसे पहले कि एक ऊर्जा, ऊर्जा मतलब एनर्जी मुक्त होना, कहने मतलब हमारी जो डिपेंडेंसी है अमेरिका पे, ईरान पे, इन सब के लिए जो हम ऑयल एक्सपोर्ट करने पे डिपेंडेंट रहते हैं। कोरोना में देखिए बहुत सारा चैलेंज हो गया हमारे लिए, ऑयल नहीं आ पा रहा था, क्रूड ऑयल नहीं आ पा रहा था, तो भारत को एनर्जी फ्री करना है, अर्थात कि वो स्वतंत्र हो जाए ऊर्जा के लिए, अपने देश पे ही निर्भर रहे। हेल्थ सिस्टम को बहुत अच्छा करना है। कोरोना में पता चल गया हमारे भारत के हेल्थ सिस्टम का कि कितना कमज़ोर था, कितना मजबूत था, इसको भी ध्यान देने वाली बातें हैं। और इसी तरीके से एजुकेशन के लेवल पर बहुत अच्छे से काम करना है, डिफेंस सेक्टर में बहुत अच्छे से काम करना है। तो ये जितनी भी राष्ट्रीय विकास प्राथमिकताएं हैं इन पर ये योगदान कर रहा है और 2023 से 27 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम एडीबी को पढ़ते पढ़ते इतना तो जानना चाहिए कि एडीबी क्या है। एडीबी से अगर कोई बेसिक प्रश्न पूछेगा तो क्या पूछेगा, तो एडीबी की फुल फॉर्म होती है एशियाई डेवलपमेंट बैंक, जिसका हेडक्वार्टर फिलीपींस मनीला में है। कहाँ पे? फिलीपींस मनीला में। इसकी स्थापना मुख्यतः 1966 में की गई थी। सदस्यों की संख्या 68 है। 49 देश एशिया से आते हैं और प्रशांत क्षेत्र से, जबकि 19 देश अन्य क्षेत्रों से आते हैं। भारत इसका संस्थापक सदस्य है और इससे पहले मैंने आपको क्लास में बताया था कि यूएनओ का भी भारत संस्थापक सदस्य रह चुका है।
अब यहाँ पर दो चीज़ें आती, दो अलग-अलग टर्म्स, एक होता है नॉन बोरोइंग कंट्री, एक होता है बोरोइंग। समझिएगा, एडीबी से ऋण नहीं लेने वाले सदस्यों की श्रेणी में संयुक्त राज्य अमेरिका और जापान की सबसे अधिक शेयरधारिता 15.6% है टोटल मिला के, मतलब प्रत्येक की। तो अमेरिका भी 15.6 और जापान भी लगभग 15.6 के आसपास क्या करता है, अपना शेयर रखता है, इक्विटी रखता है। लेकिन ये एडीबी बैंक से ऋण नहीं लेते, बल्कि एडीबी बैंक में फंडिंग करते हैं, पैसा देते हैं, ताकि ये गरीब देशों या विकासशील देशों को आगे योजनाओं के लिए पैसा दे सकें। वहीं इससे लोन कौन-कौन लेता है, मुख्यतः इसे चीन लेता है, भारत लेता है। और चीन जो है कि लगभग इनकी शेयरधारिता 6.4 है और भारत की 6.3 है, इतना इनकी भी शेयरधारिता है यहाँ पे। अब जैसे सौंपे गए कार्य, एडीबी मुख्य रूप से काम कौन-कौन सा करता है, तो सामाजिक आर्थिक विकास को बढ़ावा देता है कि समाज के स्तर पे, आर्थिक स्तर पे उस देश की अर्थव्यवस्था और सामाजिक गतिशीलता को बढ़ावा दिया जाए। साथ ही साथ नीतिगत संवादों को सुगम बनाता है, जैसे अगर कोई पॉलिसी मेकिंग हो रही है, सलाहकारी सेवाएं प्रदान करता है, वित्तीय संसाधनों और निर्यात संबंधी ऋण भी जुटाता है। तो ये मुख्य कार्य करता है। और यहाँ से प्रीलिम्स में प्रश्न पूछा जा सकता है कि एडीबी के द्वारा कौन सी रिपोर्ट्स प्रकाशित की जाती है, जैसे एशिया इन ग्लोबल ट्रांजिशन, बस इतना ही वर्ड आपका पूछा जाता है प्रीलिम्स के प्रीवियस ईयर पेपर में, आप देख सकते हो Asia in global transition to net zero Asian development outlook 2023। तो ये वर्ड तो नहीं देता है क्योंकि एशियन डेवलपमेंट आउटलुक का मतलब ही होता है Asian development bank, Asia development bank कर दीजिए तो ये ईजिली पता चल जाता है। लेकिन एशिया इन ग्लोबल ट्रांजिशन मतलब कि वैश्विक परिदृश्य में एशिया की स्थिति क्या है, ये एडीबी कंपैरिजन करके आपको क्या करता है, एक रिपोर्ट जारी करता है। वहीं एशियन इकोनॉमिक इंटीग्रेशन रिपोर्ट 2023 ये जारी करेगा, मतलब हर साल जारी करता है। तो इकोनॉमिक इंटीग्रेशन कितना हो रहा है, मतलब आर्थिक समन्वय कितना हो रहा है एशियाई देशों के बीच में, कितने समझौते हो रहे हैं, इन सभी की रिपोर्ट्स एडीबी के द्वारा दी जाती है। और भारत का एडीबी से अगर हम संबंध देखें तो भारत ने पब्लिक सेक्टर के लिए लगभग 52.6 और प्राइवेट सेक्टर के लिए लगभग 8 बिलियन डॉलर के निवेश की फंड जारी कर चुका है। यानी एडीबी दिसंबर 2022 तक लगभग लगभग पब्लिक सेक्टर के लिए 52% और 52 बिलियन डॉलर और प्राइवेट सेक्टर के लिए 8 बिलियन डॉलर का फंड दे चुका है। जैसे इसमें विशाखापत्तनम चेन्नई कॉरिडोर चल रहा है, चेन्नई मेट्रो कॉरिडोर चल रहा है, एशियाई उपक्षेत्रीय आर्थिक सहयोग कॉरिडोर कनेक्टिविटी सुधार, असम दक्षिण एशियाई, तो ये बहुत सारे जो है कि इसमें प्रोजेक्ट चल रहे हैं जो एडीबी के द्वारा फंडिंग की जाती है जिनकी। तो ये तो था हमारा आज का पहला टॉपिक एडीबी के बारे में। अब मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको एडीबी के बारे में थोड़ी सी अच्छे से जानकारी हो गई होगी और एडीबी का जो स्ट्रेटजी प्लान है भारत के लिए कितना उपयोगी है, प्रीलिम्स में कैसे प्रश्न पूछेंगे, मेंस में आप कैसे बता सकते हैं, किसी के डिस्कशन लेवल पर अपनी नॉलेज लेवल पर आप कैसे समझा सकते हैं किसी चीज़ को, इंटरव्यू में कैसे आप डील कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। तो अब हम पढ़ेंगे वेस्ट एशिया, जो बड़ा उठा पटक का देश है, यानी उठा पटक का क्षेत्र है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अपने आज के टॉपिक की। अब नेक्स्ट है हमारा वेस्ट एशिया।
समझते हैं ये क्यों चर्चा में है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमें वेस्ट एशिया को समझना होगा मैप के थ्रू। वेस्ट एशिया का जो एरिया है, आप यहाँ पर देखेंगे कि ये आपको पाकिस्तान दिख रहा है और ये आपको अफगानिस्तान। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि भारत का कुछ एरिया कुछ ऐसे मान लीजिए, ये आपका इंडिया हो गया, मैं यहाँ पे आई से रिप्रेजेंट करता हूँ। तो अब आप देखेंगे कि भारत के पश्चिम में जो एशियाई देश हैं उसी को हम वेस्ट एशिया कहते हैं। भारत के पश्चिम में यहाँ पे अरेबियन सी दिख रहा है, ये अरब सागर हो गया। यहाँ से जब हम आते हैं एशिया, पश्चिम एशिया में एंट्री करते हैं तो यहाँ पे गल्फ ऑफ ओमान यहाँ पे देखने को मिलता है और इसी अरब सागर के पास गल्फ ऑफ अदन देखने को मिलता है यहाँ पर। और ये पर्शियन गल्फ जिसको हम फारस की खाड़ी कहते हैं। और यहाँ पे ऊपर देखेंगे अफगानिस्तान के बगल में ईरान है, फिर यहाँ पे इराक है, सऊदी अरबिया है और यहीं पे आपका एक कतर छोटा सा देश होता है। कतर और यूएई दोनों ही है, देखिए लिखा भी है अमीरात, यूनाइटेड स्टेट अमीर मतलब जो यूएई है यहाँ पे। और इधर ऊपर आपका टर्की है, यहाँ पे इजिप्ट, सूडान, ये सब अफ्रीका में चले जाएंगे। और यहाँ पर ये रेड सी है, जो रेड सी क्या करता है, इस मेडिटेरियन सी को गल्फ की खाड़ी यानी अरब सागर से एक तरीके से जोड़ देता है यहाँ पे इस तरीके से। तो ये एक लोकेशन आपने देख ली और भारत के किस तरफ है वेस्ट एशिया, इसके बारे में एक छोटी सी इमेज देख ली। अब हम बात करेंगे इसमें कौन से देश इंपॉर्टेंट हैं। सऊदी अरब ने, सऊदी अरब मतलब ये रहा, सऊदी अरब ने भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की एक विशेष बैठक की मेजबानी की। कौन-कौन शामिल हुआ इसमें? इंडिया शामिल हो गया, यूएसए शामिल हो गया, यूएई शामिल हो गया और साथ ही साथ सऊदी अरबिया शामिल हो गया। तो ये चारों देश आपस में शामिल होकर एक सुरक्षा सलाहकारों यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की एक मीटिंग बैठाई गई और इसीलिए इसको एक पश्चिम एशिया का नया क्वाड माना जा रहा है। इसके बारे में हम समझेंगे अभी आगे। इस बैठक में जो विजन थे वो क्या थे? यह साझा विजन सुरक्षित और समृद्ध पश्चिम एशिया के निर्माण पर केंद्रित था। मतलब ये चारों ही देशों ने मिलकर सुरक्षित और समृद्ध पश्चिम एशिया के निर्माण पर फोकस किया, जिसकी शुरुआत का मूल उद्देश्य था कि दक्षिण एशिया को मध्य पूर्व से होकर संयुक्त राज्य अमेरिका से जोड़ना। ये लाइन इंपॉर्टेंट है। कहने का मतलब हो गया कि ये लोग भी मान रहे हैं, सऊदी अरबिया तो वैसे भी आपका यूएसए का समर्थन करता है हमेशा से, ईरान और इराक के खिलाफ रहता है, हमेशा यूएसए का समर्थन में ही रहता है। तो वो चाहता है कि जो दक्षिण एशियाई देश हैं, जिसमें आपका पश्चिम एशिया भी आता है, वेस्ट एशिया भी आता, मतलब पूर्व एशिया भी आता है, भारत पाकिस्तान भी आते हैं, इन सबको मध्य पूर्व से होकर संयुक्त राज्य अमेरिका से जोड़ना है, कनेक्टिविटी बनानी है। अब यहाँ पर कनेक्टिविटी किसकी? रोड की नहीं, रोड तो वैसे भी नहीं बनेगा समुद्र में, नहीं कोई इतना लंबा गाड़ी तय, तय, तय करेगा। यहाँ कनेक्टिविटी का मतलब है व्यापार से, नीति निर्माण से, पॉलिसी मेकिंग से और ट्रेड वगैरह, एक्सपोर्ट इंपोर्ट, इससे कनेक्टिविटी जोड़ने की बात की जा रही है, जिसे हम लोग प्रौद्योगिकी और कूटनीति को बढ़ावा मिल सके। अब यहाँ पर बात करेंगे एक पहला क्वाड, जैसे आई टू you to, ये पश्चिम एशिया का पहला क्वाड है कि इन सभी देशों की एकीकृत उपस्थिति पश्चिम एशिया के दूसरे क्वाड के गठन के रूप में देखी जा रही है। आई टू you to जो पहला क्वाड था उसमें भारत यानी इंडिया, इजराइल, और फिर यहाँ पे यूएसए और यूएई, ये चार जो देश शामिल हैं इसको हम लोग पहला क्वाड कहते हैं। लेकिन अब जो दूसरा क्वाड आ रहा है वो दूसरा क्वाड इन चारों देशों को मिला के हो रहा है, जिसमें आपका इंडिया शामिल हो गया, यूएसए शामिल हो गया, यूएई शामिल हो गया और साथ ही साथ सऊदी अरबिया शामिल हो गया। तो पश्चिम एशिया में दूसरा क्वाड तैयार हो रहा है, लेकिन ये इन क्वाड से अलग है जो सबसे पहले क्वाड बना था, जो ओल्ड क्वाड जिसे हम लोग कहते हैं इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान। ये ध्यान दीजिएगा कि ये आपके पहले से ही बना हुआ क्वाड है जिसमें इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान, जिसके द्वारा मालाबार नौसैनिक अभ्यास भी किया जाता है। तो ये तो हमारा मतलब भारत का और रसी यूएसए के बीच के संबंध को दर्शाने के लिए क्वाड बना हुआ था। लेकिन पश्चिम एशिया में भी दो क्वाड बन गए। पहला क्वाड है आपका आई टू you to, जिससे पिछली बार मतलब इस बार ही यूपीपीसीएस में प्रश्न भी पूछ लिया गया, इंडिया, इजराइल, यूएई, यूएसए। अब जो दूसरा क्वाड बन रहा है उसमें आपका शामिल हो गया इंडिया, यूएसए और साथ ही साथ जो है कि यूएई शामिल हो गया इसमें, और संयुक्त मतलब कि सऊदी अरबिया शामिल हो गया। तो ये पश्चिम एशिया का दूसरा क्वाड है। तो समझते हैं जरा हम इसके बारे में और आगे जानकारी। और हम कह सकते हैं कि भारत की पश्चिम की ओर देखो नीति की सफलता के रूप में भी देखा जा सकता है, क्योंकि सोचिए दो दो क्वाड बन गए दोस्तों, एक इजराइल यूएई के साथ बना और एक सऊदी अरबिया और यूएई के साथ दोबारा बन रहा है। यानी दोनों ही क्वाड में पश्चिमी भारत मतलब पश्चिमी जो एशिया है इसमें भारत की मजबूती से स्थापना, या यूँ कह सकते हैं कि भारत की उपस्थिति ये दर्शाती है कि पश्चिम एशिया के लिए भारत कितना इंपॉर्टेंस है और भारत के लिए पश्चिम एशिया कितना इंपॉर्टेंट है, ये दर्शाती है ये चीज़। अब यहाँ पे लुक ईस्ट पॉलिसी की बात आ रही है तो लुक वेस्ट पॉलिसी जिसमें maximum oil export countries and Muslims countries शामिल हैं। लुक वेस्ट पॉलिसी की अगर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक लुक ईस्ट पॉलिसी चली थी 1992 में लॉन्च की गई थी नरसिम्हा राव गवर्नमेंट के द्वारा। फिर 2014 में मोदी गवर्नमेंट के द्वारा इसका नाम बदल दिया गया एक्ट ईस्ट पॉलिसी, जो कि मुख्यतः आसियान और अदर कंट्रीज जो आसियान और उसके आसपास के देश हैं इस पर फोकस की गई थी। 1992 में लॉन्च की गई थी और उसी को ध्यान में रखते हुए 2005 में, लगभग 2005 में, आप लोग क्लियर डेट मेंशन करिएगा कमेंट बॉक्स में, 2005 में लुक वेस्ट पॉलिसी भी शुरू की गई थी, जिसमें मैक्सिमम जो ऑयल एक्सपोर्ट कंट्रीज है जिसमें ईरान, इराक, सऊदी अरब, कतर, यूएई और जो मुस्लिम्स कंट्री हैं इनको भी ध्यान में रख के, क्योंकि भारत की जो सांस्कृतिक विरासत है वो गंगा यमुना तहजीब की है। गंगा यमुना तहजीब का मतलब हिंदू मुस्लिम एकीकृत संस्कृति है यहाँ की, तो इसीलिए यहाँ पर मुस्लिम कंट्रीज़ और ऑयल एक्सपोर्टिंग जो कंट्रीज़ हैं जिस पे भारत निर्भर करता है तेल के आयात पर, तो यहाँ पे भी संबंध बनाना बहुत ज़रूरी था, इसीलिए इसको देखा गया है। अब हम बात करेंगे जरा पहले आगे बढ़ने से कि भारत और विश्व के लिए पश्चिम एशिया क्यों इंपॉर्टेंस है, भाई इसकी इंपॉर्टेंस क्या, तो हम यहाँ पर समझते हैं कि भारत और विश्व के लिए पश्चिम एशिया क्यों इंपॉर्टेंस है। अगर पश्चिम एशिया इंपॉर्टेंस नहीं होती तो 2005 में लुक वेस्ट पॉलिसी क्यों चालू की गई होती, दो दो क्वाड वन क्वाड टू में भारत शामिल क्यों होता, पश्चिम एशिया से ऑयल एक्सपोर्ट पर निर्भर क्यों है भारत, चाबहार पोर्ट ईरान से होते हुए अफगानिस्तान क्यों जा रहा होता, बहुत सारे संबंध हैं। इसराइल से नौसेना तकनीक जो है कि भारत क्यों लेता, तो पश्चिम एशिया इंपॉर्टेंस है क्यों है वो समझता है हमें। तो उसमें पहला क्या है, ऊर्जा संसाधन। भाई ऊर्जा संसाधन तो है ही, क्योंकि यहाँ पे तेल और गैस के भंडार बहुत सारे हैं। मैं कह ही रहा हूँ कि ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ हैं यहाँ पे, जैसे सऊदी अरब, ईरान, इराक, संयुक्त अरब अमीरात तेल के प्रमुख उत्पादक और निर्यातक देश हैं। तो यहाँ से भारत को इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए संबंधों को अच्छा रखना जरूरी है। वहीं भूसामरिक स्थिति यानी कि जियो पॉलिटिक्स के रूप में देखें तो यूरोप, अफ्रीका और एशिया के मध्य में स्थित है यह मुख्य रूप से। नीचे एशिया से घिरा हुआ है, ऊपर यूरोप से और अफ्रीका से घिरा हुआ है बगल में। तो ये अलग-अलग महाद्वीपों व्यापार मार्ग के बिंदु हैं, इसलिए भी यहाँ पे संबंध अच्छा रखना है। वहीं संघर्ष और सुरक्षा की बात करेंगे तो इजराइल फिलिस्तीनी संघर्ष, सीरियाई गृह युद्ध और ईरान एवं उसके पड़ोसी देशों के बीच चल रहे तनाव सहित संग, कई संघर्षों का साक्षी रहा है। तो इसलिए भी यहाँ पे इंपॉर्टेंस है भारत के लिए कि संघर्ष को कम से कम रखना है, ताकि संघर्षों को इग्नोर करते हुए भारत को अपने संबंधों को बढ़ाए रखना है। इजराइल के साथ भारत को संबंध बनाए रखने में बहुत चुनौती रही है। उन्नीस सौ बानवे में सोचिए दोस्तों, उन्नीस सौ बानवे में पहली बार जो है कि भारत के साथ कूटनीतिक और राजनयिक संबंध बनाए गए इजराइल के द्वारा, या यूँ कहें कि भारत ने बनाए। क्यों? क्योंकि इजराइल एक यहूदी देश है और मुस्लिम देशों के बीच में घिरा हुआ है इजराइल। जॉर्डन के पास जो है कि डेड सी के पास आप देखेंगे ऊपर में, तो वहाँ पे आपको जो है कि दिखेगा। मैं आपको इमेज में दिखाता हूँ यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं, ये रहा इजराइल, जॉर्डन के पास है, सीरिया के पास है, और ये आसपास जितनी भी ये सारी मुस्लिम्स कंट्री हैं। भारत ने पहले मुस्लिम्स कंट्री के साथ संबंध अच्छे रखे थे और इजराइल का संबंध मुस्लिम कंट्री से अच्छा नहीं था, इसलिए भारत इन मुस्लिम कंट्रियों को नाराज़ नहीं कर सकता था, इसलिए इजराइल से संबंध उसने इग्नोर कर दिए। लेकिन आज भारत बेंजामिन नेतन्याहू के साथ बहुत अच्छे दोस्ती रखते हैं इजराइल के साथ, और 1992 में पहली बार राजनयिक संबंध बनाए गए और 25 वर्ष भी अभी सेलिब्रेट किए गए हैं कुछ समय पहले। साथ ही साथ धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व भी है। यहूदी, ईसाई, इस्लाम जैसे प्रमुख वैश्विक धर्मों का भी उद्भव स्थल है ये, और हमारे भारत की जो सबसे बड़ा धर्म है यहाँ पे हिंदू, इस्लाम, ईसाई, इनका भी संबंध यहाँ से देखने को मिलता है। आज भारत से कई सारे लोग हज करने प्रत्येक वर्ष जाते हैं मक्का मदीना, जो कि सऊदी अरब में ही स्थित है। तो हमारे यहाँ के मुस्लिमों का संबंध एक धार्मिक और आध्यात्मिक रूप में जुड़ता है मक्का मदीना से, जो कि भारत की धर्मनिरपेक्ष और संप्रभुता के बारे में प्रतीक है।
तो यह बताता है कि सऊदी अरब से संबंध को अच्छा रखना कितना बेहद ज़रूरी है। वहीं आर्थिक और व्यापार के अवसर यहाँ पे हैं, जैसे सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, कतर जैसे खाड़ी सहयोग परिषद के देश अवसंरचनात्मक विकास में निवेश कर रहे हैं और विदेशी निवेश को भी आकर्षित कर रहे हैं, जिससे व्यावसायिक भागीदारी भी बढ़ रही है। तो भारत के लिए भी इंपॉर्टेंस है इसकी और वर्ल्ड के लिए भी इंपॉर्टेंस है इसकी। तो ये सारी चीज़ें होगी। और साथ ही साथ अब हम बात करेंगे कि नए क्वाड के लिए, मतलब नए क्वाड का भारत के लिए क्या महत्व है। पहला, मध्य पूर्व के साथ संबंध स्थापित होगी, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ी संख्या में प्रवासी भारतीय रहते हैं, मजदूरी करते हैं, काम करते हैं। आपने आसपास सुना होगा कि हर दूसरे घर में आपको सुनने को मिलेगा कि कोई दुबई काम कर रहा है, कोई कतर में काम कर रहा है, कोई सऊदी अरब काम कर रहा है, कोई ईरान में काम कर रहा है। तो भारत से जितने लोग गए हुए डायस्पोरा के रूप में, वो कहीं ना कहीं भारत के साथ अच्छे संबंध को दिखाता है, विदेशी संबंधों को दिखाता है कि सऊदी अरब, दुबई, ईरान, कतर, इनमें भारतीयों के साथ कितना अच्छा व्यवहार रहता है, बहुत अच्छा सम्मान मिलता है। तो ये सारी चीज़ें हमारे लिए इम्पॉर्टेंस है। वहीं दूसरी बात करेंगे कि जो भारत की ऊर्जा और आर्थिक हितों की पूर्ति मदद कर सकता है पश्चिम का देश। वहीं 2021 में भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच सेपा हुआ है। सेपा पर हस्ताक्षर, सेपा मतलब कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक्स पार्टनरशिप एग्रीमेंट, ये इसकी फुल फॉर्म है। व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट हुआ है। साथ ही साथ इससे इस तरह की पहले से ही घोषित कई पहलुओं को सहयोग प्राप्त होगा। तीसरा संबंध क्या है कि वैश्विक स्थिति मजबूत होगी। भारत लगातार पश्चिम एशिया में अपनी मजबूत स्थिति को रिप्रेजेंट कर रहा है, चाहे वो चाबहार पोर्ट के माध्यम से कहिए, चाहे वो आपके क्वाड एक आई टू you to के माध्यम से, या फिर एक नए क्वाड के माध्यम से। भारत की लगातार मजबूत उपस्थिति यह दर्शाती है कि भारत एक वैश्विक उभरती हुई महाशक्ति के रूप में डेवलप हो रहा है। वहीं शांति और सुरक्षा को ध्यान में रखें तो भारत स्वेज नहर और साउथ अफ्रीका के बीच स्थित पश्चिमी हिंद महासागर में व्यापक भागीदारी को बनाए रखने में सहयोग करेगा। तो यह भी एक इंपॉर्टेंस है, क्योंकि स्वेज नहर हिंद महासागर को लाल सागर के माध्यम से भूमध्य सागर से जोड़ती है। मैंने अभी आपको बताया मेडिटेरियन सी कैसे जोड़ता है, तो आइए और आपको एक बार दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर, यहाँ पे एक स्वेज नहर बनाई गई है जो मेडिटेरियन सी को लाल सागर से जोड़ती है, और लाल सागर क्या करता है, आपको हिंद महासागर से जोड़ता है। तो व्यापार करने के लिए एक रास्ता प्रोवाइड करते हैं ये सारे के सारे देश भारत के लिए, तो इसलिए भी इसकी इंपॉर्टेंस है यहाँ पर। और आगे समझते हैं हम लोग। उम्मीद कर रहा हूँ कि शायद आप लोगों को बहुत अच्छे समझ में आ भी रहा होगा ये चीज़ें। अगर अच्छी लग रही हो वीडियो तो बस लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, हमें भी मोटिवेशन मिलता है आपके लिए। और इसकी पीडीएफ्स के लिए या अपडेट के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल को, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
आगे देखते हैं यहाँ पर हम समुद्री पायरेसी यानी जल जो, जल में डकैती होती है, ड्रग्स या हथियारों की अवैध तस्करी और आतंकवाद जैसे खतरों से निपटने में भी या उसे कम करने में भी भारत को मदद मिलेगी। वहीं द्विपक्षीय व्यापार को बढ़ाने में मदद मिलेगी, जिससे बाजार तक एक्सेस मिलेगी। भारतीयों को जो है कि बाजार, भारत में जो बाजार है वो भी विदेशियों के लिए भी खुलेगा और भारत के भी सामानों को निर्यात किया जा सकेगा। तेल आयात के भुगतान हेतु भारतीय रुपए की स्वीकृति को बढ़ावा मिलेगा, यानी हमें जो तेल हमने आयात किया ईरान से, दुबई से, कतर से, तो उसके बदले में हमें डॉलर देने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हम भारतीय रुपए को ही दे देंगे। भारतीय रुपए में ही जो है कि हमारा व्यापार हो जाएगा। जैसे 1970-80 के दशक में भारत और रसिया के बीच में इतने संबंध अच्छे थे कि हम रुपए और रूबल में व्यापार करते थे। रुपए भारतीय करेंसी थी और रसिया रूबल की करेंसी, मतलब रसिया की करेंसी रूबल है। तो हम डॉलर को इग्नोर करके क्या करते हैं, रुपए और रूबल में व्यापार करते थे। तो इस तरीके से हम पश्चिम एशिया में भी भारतीय रुपए की स्वीकृति के माध्यम से हम जब व्यापार कर पाएंगे तो हमें डॉलर को इकट्ठा करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। साथ ही साथ पश्चिम एशिया में जो मजबूत स्थिति बना रहा है चाइना अपनी लगातार, उसकी स्थिति को भी काउंटर कर सकेंगे, जिससे चाइना भारत के लिए एक खतरा पैदा न कर सके, खतरे को कम किया जा सके। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाएंगी यहाँ पर। और अब हम देखते हैं इस नए समूह से संबंधित समस्याएं क्या हैं, जिसमें आपका सऊदी अरब, यूएसए, यूएई और भारत शामिल हो रहा है। तो इसमें देखिए स्पष्टता का अभाव है। पहली चीज़ कि इनके रणनीतिक लक्ष्यों को ही स्पष्ट नहीं किया गया कि हम किस तरीके से राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों के साथ बैठ के जो मीटिंग्स की गई है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स के साथ, उसके माध्यम से हम क्या निष्कर्ष निकालेंगे, इसके बारे में कोई भी चीज़ पता नहीं है, क्योंकि ये गठन के अपने प्रारंभिक चरण में है, तो अभी कोई भी क्लियरिटी नहीं है। वहीं सदस्यों के बीच तालमेल का अभाव भी देखने को मिलता है। बहुत सारी जगह पे जो है कि संयुक्त अरब राज्य अमेरिका जो यूएसए सैन्य रूप से भारत, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात से अधिक शक्तिशाली है, तो ये वाली भी चीज़ें हैं। वहीं उसके बाद सहयोग के स्तर पे भी अगर हम बात करेंगे तो सहयोग के स्तर पे भी क्या है, चीन और रूस के साथ संबंधों की स्थापना को लेकर अत्यधिक मतभेद बना हुआ है इसके संबंधों में। और सामरिक स्वायत्तता की भी समूह चुनौती, यह समूह भारत के लिए चुनौती भी पैदा कर सकता है, क्योंकि अमेरिका द्वारा प्रायोजित सुरक्षा समझौता मध्य पूर्व में भारत की सामरिक स्वायत्तता को जटिल बना सकता है। कहने का मतलब हो गया पश्चिम एशिया में जो भारत स्वतंत्र रूप से अपनी सामरिक स्वायत्तता को बनाए रखता है वो यूएसए के द्वारा हो सकता है बाधित भी की जा सके। और पश्चिम एशिया में जो आंतरिक संघर्ष लगातार होते हैं, जिसकी वजह से भारत और साथ ही साथ और भी एशियाई देशों को, पश्चिम एशियाई देशों को संघर्षों के कारण चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से पूरे विश्व में एक असंतुलन की स्थिति पैदा हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसको दूर करना बहुत ज़रूरी है। और आगे की राह में अगर हम देखें तो आगे की राह में हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट कर सकते हैं कि द्विपक्षीय चिंताओं को दूर करना होगा। चार देशों के बीच सहयोग बहुत आवश्यक है क्योंकि पश्चिम एशियाई क्षेत्र की समस्याओं का प्रबंधन एक चुनौती बना हुआ है। आज भी वहाँ पे शिया और सुन्नी, ईरान और सऊदी अरब के बीच में हमेशा संघर्ष बना रहता है, यमन पे भी संघर्ष बना रहता है। चुपचाप बस यूएई अपना मौज करता, बाकी सारे देशों में कोई ना कोई कबीलाई संघर्ष, निर्जातीय संघर्ष, एथनिसिटी, बहुत सारे चैलेंजेस वहाँ पे हैं। शिया सुन्नी समुदाय, आईएसआईएस की चुनौतियाँ जो इराक में पैदा हो रहा है, तो बहुत सारे संघर्ष हैं यहाँ पे, इनको दूर करना जरूरी है। और कॉपरेशन की भावना, सहयोग की भावना के लिए नए-नए क्षेत्रों को ढूंढना पड़ेगा कि हम किन क्षेत्रों में सहयोग कर सकते हैं। विकास की बातें करनी पड़ेंगी, बुनियादी ढांचे को मजबूत करो, क्योंकि पश्चिम एशियाई देशों में जो रेगिस्तान और तेल से भरा हुआ देश है, यहाँ पे बुनियादी संरचनाएं है ही नहीं। आप आज भी बहुत सारी मूवी देखेंगे, बागी मूवी को देखिए, टाइगर मूवी को देखिए, इनमें क्या है दिखाया गया है कि कैसे वहाँ पे रेत के टीले बने हुए हैं और वहाँ पे आज भी एक सड़क जा रही है रेत के बीच में, बाकी कोई सड़क ही नहीं है, ट्रांसपोर्ट का माध्यम ही नहीं है, पानी की सुविधा नहीं है। तेल थोड़े पिएगा आदमी, आदमी पिएगा तो पानी। तो बुनियादी संरचनाओं पर हम सहयोग कर सकते हैं। शांति बनाए रखना एक हमारा चैलेंज रहेगा, जो यहाँ पे पश्चिम एशिया और दक्षिण एशिया में ऊर्जा, खाद्य सुरक्षा और आर्थिक समृद्धि से बढ़ती चिंताओं को दूर करना जरूरी है। तो ये था आज का ये सेकेंड टॉपिक वेस्ट एशिया। आप समझ पाए होंगे कि वेस्ट एशिया में क्वाड की इंपॉर्टेंस क्या है, भारत की मुख्य स्थिति क्या है, भारत की प्रासंगिकता क्या है, भारत के लिए पश्चिम एशिया क्यों इंपॉर्टेंट है और पश्चिम एशिया में भारत की जो मजबूत सामरिक स्थिति है उसको और कैसे मजबूत किया जा सकता है। ये सारे संभावनाएं हमने देखी और ऊर्जा से संबंधित हर चीज़ को हमने समझा। अब यहाँ पर हमारा एक और टॉपिक रहेगा आज की क्लास में, जिसका नाम रहेगा भारत और प्रशांत द्वीपीय क्षेत्र, यानी इंडिया और पैसिफिक आइलैंड कंट्री, जिसको हम पीआईसी भी कहते हैं शॉर्ट में। तो हम देखेंगे यहाँ पे भारत प्रशांत द्वीपीय समूह सहयोग मंच एफआईपीआईसी, जिसका तीसरे शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया पापुआ न्यू गिनी के राजधानी पोर्ट मोरेस्बी में। कहाँ पे किया गया? पापुआ न्यू गिनी में हुआ। और मोरेस्बी जिसको हम कह सकते हैं। अच्छा, प्रशांत द्वीपीय क्षेत्र किसे कहते हैं, पहले तो आपको ये समझना जरूरी है। प्रशांत द्वीपीय क्षेत्र में लगभग चौदह देश शामिल होते हैं, खासकर इस समूह में, जिसमें आपका पोलिनेशिया आता है, ये पोलिनेशिया वाला पार्ट, माइक्रोनेशिया आता है और मेलेनेशिया आता है। ये टोटल जो है कि मिला के ये जो पार्ट है, इसमें तीन जो है कि आइलैंड एक तरीके से आते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पोलिनेशिया, माइक्रोनेशिया और मेलेनेशिया। इन तीनों के ही छोटे-छोटे देश, जिसमें आपका फिजी इंपॉर्टेंट है, किरीबाती इंपॉर्टेंट है, पापुआ न्यू गिनी, टोंगा, ये मुख्य रूप से मिला के चौदह द्वीपीय देश आते हैं, जिसका गठन दो हज़ार चौदह में किया गया। तो प्रशांत द्वीप समूह के अंतर्गत तीन प्रमुख द्वीप समूह आते हैं, मेलेनोशिया, माइक्रोनेशिया और पोलिनेशिया। तो ये आपको याद रखना है। आगे समझते हैं इसके बारे में। अब हम बात करते हैं इस शिखर सम्मेलन में। ये जो शिखर सम्मेलन था ये थर्ड नंबर पे था, जो पापुआ न्यू गिनी में हुआ। भारत ने प्रशांत द्वीपीय देशों के लिए 12 सूत्री विकास योजना की घोषणा की। यानी भारत ने कहा जो ये प्रशांत द्वीपीय देश है इनके विकास के लिए हम एक 12 सूत्री विकास योजना स्टेटमेंट जो है कि जारी कर रहे हैं, जिसमें मुख्य रूप से स्वास्थ्य की देखभाल, नवीकरणीय ऊर्जा और साइबर सुरक्षा सहित कई मुद्दों पर ध्यान केंद्रित किया गया। तो मेनली फोकस किया गया हेल्थ पे, एनर्जी पे और साइबर सिक्योरिटी पे। साथ ही साथ बात करेंगे एफ I P I C जो ये सहयोग मंच है, ये भारत की एक्ट ईस्ट नीति और हिंद प्रशांत नीति का हिस्सा है। और एक्ट ईस्ट नीति जिसको हम लोग लुक ईस्ट पॉलिसी कहते थे, 1992 में शुरू की गई थी, अब 2014 से इसको एक्ट ईस्ट पॉलिसी कहा जाने लगा है नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट के द्वारा। साथ ही साथ इसमें साउथ साउथ कोऑपरेशन देखने को मिलेगा, यानी दक्षिण दक्षिण सहयोग के तहत भारत ने विकासात्मक सहायता उपलब्ध करा के प्रशांत द्वीपीय देशों के साथ अपने संबंधों को मजबूत करने की कोशिश की है। तो यहाँ पर बात समझने की है कि दक्षिण दक्षिण सहयोग का मतलब क्या होता है दोस्तों। तो एक छोटा सा मैं सिनेरियो बता देता हूँ आपको बहुत आसान भाषा में। मैं यहाँ पे जूम कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए, ये जैसे मान लीजिए आपकी पृथ्वी है और ये जीरो डिग्री की एक्सिस जा रही है। आप देखेंगे कि नॉर्थ साइड में क्या होते हैं, अमेरिका आता है आपका, इंपॉर्टेंटली जितने भी यूरोपीय कंट्रीज आती हैं वो सब आते हैं, रसिया भी आता है। कहने का मतलब हो गया कि ये आपकी डेवलप्ड कंट्री है। कौन सी कंट्री है? ये विकसित कंट्री है बहुत ज़्यादा। जबकि साउथ में देखेंगे, अगर आप जीरो डिग्री के नीचे देखेंगे तो स्पेशली आपका ये अफ्रीका और लैटिन अमेरिका जो है और भारत भी थोड़ा बहुत आता है, तो ये सब आपके क्या हो गए, पिछड़े हुए देश हो गए, यानी कि अंडर डेवलप्ड जिसको हम कहते हैं। क्या कहते हैं? अंडर डेवलप्ड कंट्री, यानी अल्प विकसित या विकासशील देश। तो यहाँ पे साउथ साउथ कोऑपरेशन की बात हो रही है, यानी विकासशील देशों के बीच में सहयोग की बात हो रही है, तो यही चीज़ कही जाती है। तो इसका जो टर्म्स है वो यहीं से आता है। तो दक्षिण दक्षिण सहयोग का मतलब अब आप समझ गए होंगे यहाँ पर। अब हम बात करेंगे प्रायद्वीपीय देशों का महत्व क्या है भाई, जो प्रशांत द्वीपीय क्षेत्र है इनका महत्व क्या है। तो पहला भूसामरिक स्थिति, क्योंकि हिंद प्रशांत क्षेत्र के समुद्री मार्ग में अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक के लिए इंपॉर्टेंस है, यानी एक रूट जो है यहाँ से जो हमें व्यापार करने के लिए मिलता है अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्य के स्तर पे, तो इसलिए इनके क्षेत्रों से होकर जाना पड़ता है, तो ये इंपॉर्टेंस है इसकी। समुद्री सुरक्षा, अगर यहाँ से संबंध अच्छे होंगे तो बढ़ती नौसैनिक क्षमताओं को देखते हुए इनके मलक्का के पूर्व क्षेत्रों पर भी ध्यान देना जरूरी है। भारत की व्यापक समुद्री रणनीति के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है। तीसरा, आर्थिक स्तर पर बात करेंगे तो द्वीपीय देशों पर संसाधन से समृद्ध है ये सब, अनन्य आर्थिक जोन भी है, बस टेक्नोलॉजी के अभाव में ये उन संसाधनों का क्या कर पाते हैं, दोहन नहीं कर पाते हैं। और एलएनजी जैसे प्राकृतिक और खनिज संसाधनों के स्रोत भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। एलएनजी मतलब लिक्विड नेचुरल गैस, जिसको हम क्या करते हैं, गैस सिलेंडर वगैरह में यूज करते हैं। वहीं हम देखेंगे क्षेत्रीय और वैश्विक जुड़ाव भी होता है। द्वीपीय देशों के साथ भागीदारी भारत को संयुक्त राष्ट्र जैसे वैश्विक संगठन और अन्य क्षेत्रीय संगठनों में सहयोग और साझेदारी के नेटवर्क को मजबूत बनाने के लिए हेल्पफुल करेगा।
वहीं सांस्कृतिक संबंध की बात करेंगे तो फिजी और पापुआ न्यूगिनी में बड़ी संख्या में भारतीय प्रवासी मौजूद हैं, जो भारत के साथ इसके ऐतिहासिक संबंध भी रहे हैं। तो ये इंपॉर्टेंस हो जाती है यहाँ पे। अब संबंधों को मजबूत बनाने में चुनौतियाँ भी तो आ रही होंगी कुछ। जैसे पहली चुनौती क्या आती है भाई संबंधों को मजबूत करने में? क्या है पहली चुनौती? कि वैश्विक शक्तियों से प्रतिस्पर्धा, वैश्विक शक्तियों से प्रतिस्पर्धा, क्योंकि वैश्विक शक्ति के रूप में चीन, जापान, यूएसए लगातार इसमें या रूस जैसे देश क्या कर। तो आगे हम देखते हैं यहाँ पे कि संबंधों को मजबूत करने में क्या-क्या चुनौतियाँ आ रही हैं। भारत को अगर हम बात करें कि इन क्षेत्रों में अगर हम चाहें कि संबंधों को बहुत अच्छा बनाएं, बहुत अच्छे से मजबूत करें, व्यापार को बढ़ाएं और आर्थिक चुनौतियां कम कर सकें, साइबर सुरक्षा, समुद्री डकैती, इन सबको कम कर सकें, तो लेकिन चुनौतियां क्या आ रही है? पहली चुनौती तो यही आ जा रही है कि वैश्विक शक्तियों से प्रतिस्पर्धा। जैसे क्षेत्रीय और वैश्विक स्तर पर प्रशांत द्वीपीय देशों ने चीन, जापान, यूएसए, रूस जैसे देशों से व्यापक तौर पर अपनी ओर आकर्षित कर रखा है, क्योंकि भाई कुछ भी है तो भारत से अधिक समृद्ध है चीन, जापान, यूएसए, रसिया। और ये क्या करते हैं, सस्ते दरों पे, सस्ती सुविधाओं पर जो है कि इन द्वीपीय देशों को सुविधाएं प्रदान कर रहे हैं, इसलिए ये इनकी ओर ज़्यादा आकर्षित हैं। और भारत को इनको प्रति संतुलित करना आपस अपने आप में एक चुनौतीपूर्ण है कि कैसे इन देशों को रिप्लेस कर सकते हैं या इन देशों के द्वारा जो ज़रूरतें द्वीपीय देशों को पूरी की जा रही हैं वो भारत करे सस्ती दरों पे, लेकिन उसके लिए भारत को चुनौती सामना करना पड़ रहा है। ये एक सबसे बड़ी चुनौती। दूसरा, अप्रयुक्त व्यापार क्षमता। भारत और प्रशांत द्वीपीय देशों के बीच कुल वार्षिक व्यापार लगभग 300 बिलियन मिलियन डॉलर का है, जो बहुत ही कम है। सोचिए द्वीपीय देश बहुत सारे हैं, इसमें तीन द्वीप आ रहे हैं, मेलानेशिया, मैक्रोनेशिया, पोलिनेशिया। यहाँ पर 14 से 20 देश हैं लगभग, और आप इन सभी देशों के साथ व्यापार केवल 300 डॉलर का कर रहे हो, 300 मिलियन डॉलर का अधिक होना चाहिए। वहीं पारंपरिक दृष्टिकोण पर जोर ज़्यादा है कि भारत की विदेश नीति हिंद महासागर क्षेत्र पर अधिक केंद्रित है, इस वजह से भी प्रशांत द्वीपीय देशों सहित प्रशांत महासागर क्षेत्र पर अपेक्षाकृत कम ध्यान दिया जाता है, क्योंकि भारत का फोकस क्या है कि जो हिंद महासागर है यानी इंडियन ओशन है, इस पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर भी रसिया, जापान, चाइना, यूएसए जैसी महाशक्तियों का लगातार इन्फ्लुएंसेस बढ़ रहा है, लगातार इंटरफेरेंस बढ़ रहा है। इन इंटरफेरेंस को कम किया जाए, इस वजह से भारत प्रशांत महासागर के क्षेत्रों पर फोकस कम कर पाता है। ये भी एक चुनौती हो जाती है। और अगर हम बात करें तो सीमित भागीदारी भी है, भारत की सीमित भागीदारी है। इन देशों में बड़ी संख्या में भारतीय प्रवासियों की उपस्थिति तो है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि उसमें भी स्पेशली फिजी और पापुआ न्यूगिनी पर ही केंद्रित है, बाकी देशों में फोकस कम किया जाता है। भौगोलिक दूरी की बात करेंगे तो द्वीपीय देश भारत से बहुत दूर स्थित है, ऐसे में इन देशों के साथ भौतिक संपर्क और नियमित जुड़ाव थोड़ा मुश्किल हो जाता है। वहीं लोगों के बीच संबंध तो पश्चिमी देशों और पूर्व एशिया के देशों की तुलना में प्रशांत द्वीपीय देशों के साथ परस्पर संपर्क बढ़ाने पर कम ध्यान दिया गया है। तो ऐसी चुनौतियों से पार पाने या ऐसी चुनौतियों से आगे निकलने के लिए आगे की राह क्या हो सकती है कि भाई उच्च स्तर की भागीदारी होनी चाहिए। दोनों पक्षों के उच्च स्तरीय नेताओं को एक दूसरे के यहाँ यात्रा करते रहनी चाहिए, भागीदारी लगातार बढ़ाते रहनी चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी साल में दो से चार बार यात्रा वहाँ करनी चाहिए ताकि लोगों को एक लगे कि हाँ भाई किसी एक बड़े लोकतंत्र देश का एक सबसे बड़ा पावरफुल व्यक्ति, प्रधानमंत्री एक पद का व्यक्ति आपके देश में बार बार आ रहा है, तो संबंधों को तरजीह दी जाएगी। वहीं विकास सहायता की बात करें तो लगातार प्रायद्वीपीय जो देश हैं, प्रशांत द्वीपीय देशों को उपलब्ध कराए जाने वाली विकास सहायता से अनुदान, रियायती ऋण, तकनीकी सहयोग ये सब बढ़ाना चाहिए, भारत को अधिक से अधिक देना चाहिए। और भारत जलवायु लचीलापन और अनुकूलन रणनीतियों पर उनके साथ सहयोग कर सकता है। साथ ही साथ समुद्री जल स्तर में हो रही वृद्धि की वजह से अधिक खतरे का जो सामना कर रहे हैं ये द्वीपीय देश, इनको भी सुरक्षा प्रदान करने के लिए कुछ नई योजनाएं दें, क्योंकि द्वीपीय देश क्या होते हैं, समुद्र के बीच में होते हैं, समुद्र जल स्तर बढ़ने से उनके डूबने का खतरा बढ़ जाता है। तो भारत को ऐसे में सहयोग करना चाहिए और व्यापार और निवेश में वृद्धि भी करनी चाहिए भारत को यहाँ के क्षेत्रों में। वहीं सांस्कृतिक आदान प्रदान जो लोगों के बीच परस्पर संपर्क और समझ को बढ़ावा दे सकते हैं, कनेक्टिविटी और अवसंरचना संबंधी विकास को भी भारत में बल दिया जाना चाहिए कि किस तरह से हम कनेक्टिविटी को बढ़ाएं ताकि यहाँ के देशों के साथ हमारा संबंध अच्छा हो सके। अब बात करेंगे हिंद प्रशांत के बारे में। भू राजनीतिक मंच के निर्माण के लिए आसपास के भूभाग के साथ प्रशांत महासागर और हिंद महासागर को एकजुट करता है। भारतीय दृष्टिकोण से यह क्षेत्र हिंद महासागर में पूर्वी अफ्रीका के तट से लेकर पश्चिमी प्रशांत महासागर तक फैला हुआ है। वहीं हिंद प्रशांत महासागर की जो प्रासंगिकता है कि 50% से हिंद प्रशांत क्षेत्र के साथ होता है भारत का व्यापार लगभग लगभग, और महासागर के महासागर भारत के 90% व्यापार व ऊर्जा स्रोतों का वहन भी करता है हिंद प्रशांत। वहीं समुद्री सुरक्षा की दृष्टि से यह क्षेत्र अत्यधिक महत्वपूर्ण है, हिंद प्रशांत की बात हो रही है, और यह व्यापार और निवेश सहयोग को बढ़ाने में मदद करता है, संधारणीय विकास को बढ़ावा देने में उपयोगी साबित हो सकता है और साथ ही साथ समुद्री प्रदूषण से निपटना और गैर कानूनी और गैर विनियमित गतिविधियों को रोक सकता है। तो इंडो पैसिफिक जो ओशन वाला क्षेत्र है, जहां से द्वीपीय क्षेत्रों की जो है कि संबंध जोड़ते हैं द्वीपीय देशों के साथ, वहां पर ये सारे जो है कि यहाँ पर लाभ हमें देखने को मिल सकते हैं, जिसके लिए भारत के द्वारा 2019 में एक विदेश मंत्रालय के द्वारा इंडो पैसिफिक विंग का गठन किया गया। फिर 2020 में विदेश मंत्रालय ने ओशिनिया डिवीजन का स्थापित की। फिर free and open Indo Pacific विचार प्रस्तुत किया गया और क्वाड जैसे समूह समूह हिंद प्रशांत क्षेत्र पर विशेष ध्यान केंद्रित करते हैं। तो ये लगातार भारत भी प्रयास कर रहा है, ऐसा नहीं कि भारत खाली बैठा है या शांत बैठा है, लगातार प्रयास करता जा रहा है। तो ये तो थी आज की क्लास में हमने तीन टॉपिक डिस्कस किए। अब कल की क्लास में हम लोग न्यूज इन शॉर्ट्स यानी कि शॉर्ट्स वाले जो छोटे-छोटे टॉपिक्स होते हैं उनको कवर करेंगे, जो स्पेशली स्टेट पीसेस में लगातार पूछे जाते हैं। तो हम इस पर चर्चा करेंगे आगे की क्लास में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Channel पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।